Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 4.4 से क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। Identify three triangles in the figure. ये फिगर आप देख रहे हैं, यहाँ पे एक ट्रायंगल बना हुआ है, इसके अंदर आपको तीन ट्रायंगल पहचानने हैं। अब तीन ट्रायंगल इसके अंदर आपको साफ-साफ दिखाई देंगे। एक तो ये पूरा बड़ा ट्रायंगल ए बी सी, यानी ये पूरा वाला बड़ा वाला ट्रायंगल, और दो ट्रायंगल हो जाएंगे इसमें ये छोटे वाले ए डी बी और ए डी सी। यही इसका आंसर है। तो ए का आंसर हम लिखते हैं ट्रायंगल, पहले पूरे बड़े वाले को लिख लेते हैं ए बी सी। ये ट्रायंगल का निशान होता है, ट्रायंगल ए बी सी एक हो गया। दूसरा ये छोटा वाला ले लेंगे A D B, triangle A D और ये बी, और तीसरा ये छोटा वाला इधर वाला A D C, triangle A D और ये सी। ये तीन ट्रायंगल इसके अंदर बन रहे हैं। सेकंड पार्ट, बी पार्ट में पूछा है write the names of seven angles. इस फिगर के अंदर आप सेवन एंगल्स के नाम बताइए। अब देखिए एंगल कब बनते हैं, जब भी आपकी कोई दो रेज इस तरह से कोई भी दो साइड्स ऐसे किसी एक पॉइंट पे टकराती है तो वहां पे एंगल बन जाता है। अब इसके अंदर सेवन एंगल्स आपको पहचानने हैं, तो मैं नेमिंग कर लेता हूं पहले। नेमिंग कर लेंगे तो लिखने में आसानी रहेगी। देखिए ये जो दो साइड्स हैं इनके बीच में ये एंगल बन रहा है, ये मैंने वन नाम रख लिया इसका। ये वाली साइड, ये वाली साइड, इनके बीच में यहाँ पे एंगल बन रहा है, इसका नाम मैंने टू रख लिया। इसी तरह से ये वाली साइड, ये वाली साइड एंगल बना रही है, इसका नाम मैंने थ्री रख लिया। यहाँ पे ये साइड और ये साइड यहाँ पे टकरा रही हैं दोनों, तो ये एंगल फोर हो गया। ऐसे ये साइड और ये साइड यहाँ पे एक एंगल बना रही है, ये मैंने फाइव नाम रख लिया इसका। और ये साइड और ये साइड यहाँ पे टकरा रही है, यहाँ पे एंगल बन रहा है, इसका नाम मैंने सिक्स रख लिया। अब सिक्स तो ये हो गए। आप इसमें सोचोगे कि सेवंथ एंगल कौन सा है, तो देखिए ये जो एंगल ए है ना, ये पूरा का पूरा जब हम इसे बड़ा लेंगे इस तरह से, यानी ये पूरी वाली साइड ए बी और ये जो ए सी लेंगे, तो ये यहाँ पर ये बड़ा वाला एंगल बना रही है जिसके अंदर वन और टू दोनों आ रहे हैं। तो ये जो पूरा बड़ा ट्राइंगल है ना, यही आपका सेवंथ एंगल है। तो सात एंगल दिख गए आपको इसमें साफ साफ। अब इनकी नेमिंग कर लेते हैं। तो बी का आंसर यहां से शुरू है। पहला जो एंगल है इसके अंदर ये होगा, हमने इसको वन लिखा है ना, तो ये दो साइड्स कौन सी है जो यहाँ पे एंगल बना रही है, एंगल वन यहां से यहां तक है, तो ये वाली साइड और ये वाली साइड, ये साइड है बी ए और ये है डी ए। अब एंगल ए है तो एंगल ए, ए जो लेटर है ये बीच में आना चाहिए, बी और डी साइड में आएंगे, तो एंगल का नाम होगा बी ए और डी।
Angle B A D. Second angle, इसी तरह सेकंड एंगल भी ए पर ही बन रहा है और ये दो साइड्स बना रही हैं, तो यहां से शुरू कर सकते हैं हम, डी, डी से ए पे गए और ए से यहां पे सी पे मुड़ गए, तो ये एंगल बन गया। तो D A C, angle D A C. अब तीसरे पे ध्यान दीजिए, ये तीसरा इन दो साइड से मिलके बन रहा है और ये साइड यहां से शुरू हो रही है, ए से बी की तरफ आए और बी से सी की तरफ गए, तो ए बी सी, ये तीसरा एंगल बन गया। Angle A B, A B C तक भी ले जा सकते हो आप, ए बी डी, यहां डी तक भी छोड़ सकते हो। लाइन छोटी लिखो चाहे बड़ी लिखो, बात इस कोने से होती है। तो एंगल ए बी डी भी लिख दोगे वो भी यही एंगल माना जाएगा, ए बी सी लिख दोगे वो भी यही एंगल माना जाएगा। तो मैं एंगल ए बी डी यहीं तक लिख देता हूं। चौथा एंगल देखिए, इसमें चौथा एंगल यहां पे बन रहा है डी पॉइंट पे, और साइड्स कौन कौन है, ए से डी की तरफ आए, डी पे एंगल बन गया और डी से फिर बी की तरफ मुड़ गए, तो हम लिख सकते हैं ए डी और बी, तो एंगल ए डी और बी, ये चौथा एंगल है फिगर के अंदर। फिफ्थ एंगल देखिए, फिफ्थ नेमिंग मैंने यहां की हुई है, ये यहां पे एंगल बन रहा है और ये दो साइड्स हैं, तो यहां से डी से ऊपर की तरफ ये साइड है, तो ए से डी की तरफ आए और डी से फिर सी की तरफ चले गए, तो एंगल बन गया ए बीच में डी और ये C, angle A D C, angle A D और ये सी। छठा एंगल का नाम लिखते हैं। सिक्स्थ एंगल है ये रहा कोने में सी पॉइंट के ऊपर, और ये दो लाइन से जो बना रही है, लाइन यहां से शुरू हो रही है, ए से सी की तरफ आए, सी पे एंगल बना और सी से फिर यहां डी की तरफ चले गए। अब ए सी डी लिख सकते हैं, ए सी बी भी लिख सकते हैं, क्योंकि लाइन तो ये एक ही है ना, तो ए सी डी लिख देता हूं मैं, तो एंगल ए सी और ये डी, सिक्स हो गए। सेवंथ एंगल का नाम देखिए, सेवंथ एंगल के लिए आपको पूरी ये जो फैली वाली साइड से पूरी, क्योंकि एंगल यहां से और यहां तक बना हुआ है, it means ये वाली साइड और ये वाली साइड एंगल बना रही है, तो एंगल यहां पे बन रहा है ए पॉइंट पे, लेकिन लाइंस ये यूज हो रही है, लाइन यूज हो रही है बी से ए पे गए और ए ने फिर इतना बड़ा एंगल बना दिया और फिर यहां से सी की तरफ मुड़ गए, तो बी ए और ये सी, ये आपका सेवंथ एंगल है, तो एंगल बी ए और ये सी, तो इस तरह से इस फिगर के अंदर ये सेवन एंगल्स हैं, तो ये इनकी नेमिंग होगी। अब पार्ट नंबर सी करते हैं इसके अंदर, write the names of six line segments. इसमें कहता है कि सिक्स लाइन सेगमेंट्स के नाम लिखिए। चलिए अब सिक्स लाइन सेगमेंट्स के नाम हम लिखते हैं।
सी आंसर मैं यहां पे करता हूं, 6 लाइन सेगमेंट्स। 6 लाइन सेगमेंट्स पहचानिए इसके अंदर। लाइन सेगमेंट होती है एक लाइन का टुकड़ा जिसके दो एंड पॉइंट्स होते हैं, दो एंड पॉइंट से मिलके एक स्ट्रेट लाइन बनती है। अब यहाँ पे आपको 6 लाइंस पहचाननी है। तो देखिए ए से लेके बी तक एक ये लाइन होगी, मैं लिखता हुआ चलता हूं। ए से बी एक लाइन सेगमेंट हो गई, दूसरी ए से सी हो गई, ए सी, और तीसरी सी बी हो गई। सी बी लिखें या बी सी लिखें, बात एक ही है। तीसरी हो गई है इसके अंदर बी सी, और लाइन सेगमेंट है तो लाइन सेगमेंट के ऊपर ये निशान लगता है, ये लाइन सेगमेंट का निशान होता है। It means कि इसके ये दो एंड पॉइंट्स हैं। तीन हो गई, तीन तो मैंने ये ले ली जिनसे कि ट्राइंगल बन रहा है। अब चौथी आपको ये ए डी दिख रही होगी, ए से डी तक आ रही है, चौथी इसको ले लीजिए, ए डी इसके अंदर एक लाइन सेगमेंट हो गई। पांचवी, पांचवी और छठी ये मिलेंगी आपको नीचे। क्या हो रहा है कि ये जो बी सी लाइन सेगमेंट है ना, इसके दो टुकड़े हो रखे हैं, बी से डी तक और डी से सी तक। तो ये पांचवी और ये छठी हो जाएगी आपकी। तो बी से डी यानी बी डी, ये जो बी डी है ये एक लाइन सेगमेंट हो गई है, और जो डी से सी तक जा रही है line segment, it means D C, ये छठी लाइन सेगमेंट हो गई आपकी। तो सिक्स्थ में लिख देंगे हम डी सी। तो इस तरह इस फिगर के अंदर आपने 6 लाइन सेगमेंट्स को लिख दिया। अब इसका लास्ट पार्ट है डी पार्ट, उसे पढ़ते हैं वो क्या कहता है। लास्ट पार्ट में कहता है which two triangles have angle B as common. वो कौन से दो ट्राइंगल्स हैं जिनके अंदर एंगल बी कॉमन है, यानी एंगल बी दोनों ट्राइंगल के अंदर आ रहा है। आपने यहाँ पे तीन ट्राइंगल लिख लिए फर्स्ट पार्ट के अंदर, इन तीन ट्राइंगल्स के अंदर एंगल बी किस किस में आ रहा है वो ही आपका आंसर है। अब यहाँ देख लीजिए, फिगर में ही देख लीजिए, इसे मत देखिए। जब आप पूरा ए बी सी ट्राइंगल लेते हैं, पूरा बड़ा वाला, तो इसके अंदर एंगल बी आता है। इट मीन्स एक ट्राइंगल तो हो गया आपका ट्राइंगल ए बी सी। यहाँ ट्राइंगल पूछा है ना, तो ट्राइंगल का निशान जरूर लगाना। और दूसरा जो इसके अंदर ट्राइंगल होगा जिसके अंदर एंगल बी आ रहा है वो है ये इधर वाला छोटा वाला ए बी डी, ये वाला ट्राइंगल, क्योंकि इसके अंदर भी बी आ रहा है ना। आप ए बी डी लिखें या ए डी बी लिखें, बात एक ही है। ट्राइंगल के आप किसी भी वर्टेक्स को पहले आगे पीछे लिख सकते हैं। ट्राइंगल ए बी डी, इन दो ट्राइंगल्स के अंदर आपका ये एंगल आ रहा है। ए बी डी के अंदर भी एंगल बी आ रहा है और ए बी सी ट्राइंगल के अंदर भी एंगल बी आ रहा है। ये दो ट्राइंगल्स हो गए हैं। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।